RAHUL GANDHI ji की सदस्यता रद्द कर सकते हैं, उनका उनका जो दिलों में, जो लोगों के दिलों में है ना, वो उसको नहीं रद्द कर सकते। हम शुरू से बता रहे हैं कि आपने जी एस टी का फैसला, आपने नोटबंदी का फैसला, आपने महंगाई का फैसला सब गलत लिए हैं। कोई नहीं प्यार करता बी जे पी से, कोई नहीं प्यार करता। आने वाला समय बताएगा।
बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ सिर्फ नारे हैं, यहाँ कोई सुरक्षित नहीं है।
आज हम कह रहे हैं कि लोकतंत्र बचाओ, जनतंत्र बचाओ। क्यों नहीं सच बोलने दिया जाता? आप जनता की आवाज को कब तक दबाएंगे? आप सच को कब तक दबाएंगे? CONGRESS का कार्यकर्ता और ना RAHUL GANDHI ji डरे हैं ना डरेंगे, और हम सच बोलते रहेंगे।
राहुल जी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। ADANI चोर है, MODI भी चोर है। हम बोल रहे हैं, खुला बोल रहे हैं, हमारा जो लीडर बोल रहा है वो हम लोग बोल रहे हैं, कायर है इस देश का प्रधानमंत्री।
मैं अभी दिल्ली के जंतर मंतर पे मौजूद हूँ। मेरे चारों ओर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो CONGRESS के कार्यकर्ता है लगातार जिस दिन से RAHUL GANDHI की सदस्यता गई है, ये लोग लगातार मोर्चे पे हैं, आंदोलन कर रहे हैं और साथ ही डिटेन भी हो रहे हैं। लेकिन ये लोग आंदोलन करने से अभी तक रुक नहीं रहे। आज भी ये लोग आंदोलन कर रहे हैं। बहुत सारे लोग हैं, CONGRESS के नेता लोग हैं जिनसे हम बात करेंगे। ज्यादातर महिलाएं यहाँ पे मौजूद हैं। क्या कहेंगी आप, ये बार बार लगातार जो आप लोग आंदोलन कर रही हैं, इससे कुछ आ, मिलेगा?
क्यों नहीं मिलेगा? आने वाला टाइम बताएगा क्यों नहीं मिलेगा। विरोध करने का कोई कारण है? बिना कारण कोई विरोध नहीं हो रहा। आप ये देखिए,
लगातार आप लोग विरोध और विरोध कर रहे हैं और डिटेन होते जा रहे हैं, क्या फायदा है इसका?
क्यों जनता के मुद्दे नहीं उठाए? हम जनता के मुद्दे उठाएंगे ना, चाहे हमारे लोकसभा में, राज्यसभा में माननीय राहुल जी, हमारा पूरा विपक्ष लोक पूरे विपक्ष मुद्दा उठाने के लिए है ना, तो मुद्दा उठाएंगे। महिला CONGRESS। आज माननीय राहुल जी ने क्या झूठ बोला? सच बोला ना।
वो तो लगातार उनकी अब सदस्यता चली गई है, इस पे क्या कहें? क्योंकि अब तो लग नहीं रहा है कि आएगी सदस्यता वापस दो हज़ार चौबीस।
कोई बात नहीं, टाइम बताएगा, समय बताएगा। RAHUL GANDHI ji की सदस्यता रद्द कर सकते हैं, उनका उनका जो दिलों में, जो लोगों के दिलों में है ना, वो उसको नहीं रद्द कर सकते। RAHUL GANDHI ji लोगों के दिलों में है, सच बोलते हैं RAHUL GANDHI ji, और सच्चाई को कोई छुपा नहीं सकता। RAHUL GANDHI ji ने जो बोला सच बोला है। RAHUL GANDHI ji ने
जनता कहाँ सपोर्ट कर रही है RAHUL GANDHI को?
जनता जनता सपोर्ट करेगी, जनता के दिलों में है RAHUL GANDHI ji. आने वाला टाइम बताएगा।
कैसे कह कैसे कह सकती है?
क्या आप ये देखिए, हमारी जो अभी भारत जोड़ो यात्रा निकली, राहुल जी को कितना जन समर्थन मिला, और राहुल जी झूठ नहीं बोलते, और आप लोग हमारी उसको बंद नहीं कर सकते। विपक्ष बोलेगा, ऐसे ही बोलेगा।
आप लोग जब से RAHUL GANDHI की सदस्यता गई है तब से आप लोग जनता के मुद्दे उठा रहे हैं, उससे पहले कहाँ थे आप लोग?
क्या हम पहले शुरू से जनता के मुद्दे उठा रहे हैं, हम शुरू से बता रहे हैं कि आपने जी एस टी का फैसला, आपने नोटबंदी का फैसला, आपने महंगाई का फैसला सब गलत लिए हैं। आज स्मृति ईरानी जी कहाँ है? अब सिलेंडर चार सौ था तो वो चूड़ियां लेके भेज रही थी, आज वो कहाँ ग्यारह सौ।
जब से जब से सदस्यता गई है तब से आप लोग लगातार धरने पे हैं, मतलब इससे क्या वापस आएगी सदस्यता?
बिल्कुल बिल्कुल चौबीस में हमारी सत्ता आएगी, बिल्कुल आएगी, केंद्र में भी आएगी, आने वाले राज्यों में भी आएगी।
लेकिन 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 जनता तो MODI जी से प्यार करती है, प्रधानमंत्री से प्यार करती है, बीजेपी से प्यार करती है।
कोई नहीं प्यार करता बीजेपी से, कोई नहीं प्यार करता। आने वाला समय बताएगा। CONGRESS पार्टी छत्तीस बिरादरी की पार्टी है, CONGRESS पार्टी हिंदू मुस, मुस्लिम सिख ईसाई की पार्टी है, वो धर्म की RAJNITI नहीं करती। चौबीस में हम आएंगे।
आप लोग लगातार MODI जी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं,
कोई हम बदनाम नहीं कर रहे, हम नहीं बदनाम कर रहे MODI जी को, वो उनको आदत है बदनाम करने की। हम जनता के मुद्दे उठा रहे हैं, हम छत्तीस बिरादरी के मुद्दे उठा रहे हैं और उठाते रहेंगे।
कब तक इसी तरीके से आंदोलन करती रहेंगी?
बिल्कुल ऐसे ही विपक्ष आंदोलन करेगा। अगर सरकार जो भी काम गलत करेगी, ADANI जी का साथ क्यों दे रही है? इतने हजार करोड़ रुपए किसके हैं? जनता के।
ADANI का साथ कहाँ दे रही है? ADANI हमारे अर्थव्यवस्था को मजबूत करते हैं।
कोई अर्थव्यवस्था का अभी आप ये देखिए, एल एस आई और आप एल एस आई और ये सब डूब गया है, तो वो इतना पैसा कहाँ से आया?
और भी हमारे साथ तमाम महिलाएं हैं, हम उनसे भी बात करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए चलते हैं। मेरे साथ मेंबर ऑफ PARLIAMENT है, हम इनसे बात करेंगे। एक दिन जब इन्होंने लाल किला पे भी प्रदर्शन किया था, आंदोलन किया था, तो ये डिटेन भी हुई थी और इनसे पुलिस वालों से झड़प भी हुई थी। तो इसके आपको क्या लगता है, लगातार जो आप लोग इस तरीके से प्रदर्शन करें, इसका कुछ निष्कर्ष निकलेगा?
डेफिनेटली हमारा ये विश्वास है, हमको जो करना चाहिए हम करेंगे इस देश के लिए, इस देश का लोकतंत्र बचाने के लिए हम हम हमारा कोशिश करते ही जाएंगे। हम जेल जाना पड़े फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि हमारा नेता RAHUL GANDHI जी है। RAHUL GANDHI जी कुछ भी कुछ भी सहने के लिए तैयार है। उसको डिस्क्वालीफाई किया गया, लेकिन फिर भी वॉइस नहीं दबा सकते। We will continue to ask questions because these are the questions the nation want to ask.
पर मैम आप बोल रही हैं कि आपके RAHUL GANDHI नेता है, लेकिन अब तो उनकी संसद ही खत्म हो गई है और अब दो हज़ार चौबीस में क्या होगा? आप विपक्ष है ही नहीं उनके साथ, अब तो MODI की सरकार ही आएगी।
आप अब विपक्ष क्या एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी यूनिटी आप देखो, आप इस we have never seen such an extraordinary unity in among the opposition parties. हर नेता, चाहे अरविंद KEJRIWAL जी हो, ममता बनर्जी हो, जो अखिलेश यादव जी हो, हर नेता, पिनराई विजयन, केरला का पिनराई विजयन जी हो, जो भी है, Chief Minister of Tamil Nadu Stalin तो हमेशा यू पी ए का बाद, तो पूरा एक माहौल ऐसा हो गया है कि ऑपोजिशन का एक महत्वपूर्ण यूनिटी आया है।
तो आप आप
तो उसमें हम डेफिनेटली ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में भी ये ऑपोजिशन यूनिटी का स्ट्रेंथ से डेफिनेटली,
तो आपको क्या लग रहा है विपक्ष एकजुट होकर लड़ेगी दो हज़ार चौबीस में? क्या लग रहा है, विपक्ष तो एकजुट हो ही रही है, हो ही नहीं रही।
डेफिनेटली नहीं, एक एक साथ हो जाएंगे। This is just the beginning for that.
लेकिन जैसा कि लोग कहते हैं, जनता कहते हैं, बीजेपी सरकार कहती है कि महिलाएं जो है बीजेपी सरकार में ज़्यादा सुरक्षित महसूस करती है कंपेयर टू जब CONGRESS की सरकार थी उस समय।
कैसे महिलाएं सुरक्षित है? आप हाथरस का देखा, कथुआ का देखा, हर जगह पर क्या क्या हो रहे हैं। बीजेपी का जो नेता लोग हैं उनको माला लेकर डालकर कर रहे हैं, जिस जिसका भी ये हुआ। तो कैसे आप बताते हैं कि यहाँ महिला सुरक्षित है? यहाँ नेशनल कैपिटल में क्या क्या नहीं हुआ। न्यू ईयर के रात में क्या हो गया था एक महिला के साथ?
महिला पी हुई थी ना मैम, उसने पी रखा था, कहती है कि उसने पी रखा था, उसकी गलती थी।
नहीं नहीं, कहती है बहुत कुछ, बहुत कुछ अलग अलग रीजंस ये बनाते हैं, लेकिन जो भी है, महिला बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ सिर्फ नारे हैं, यहाँ कोई सुरक्षित नहीं है।
लेकिन गृह मंत्री कहते हैं कि चाहे कुछ भी कर ले विपक्ष, लेकिन आएगी तो MODI सरकार ही।
आ, आने वाला जो होगा देखा जाएगा, लेकिन हमको विश्वास है ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में MODI जी को हटाएंगे और ऑपोजिशन यूनिटी में गवर्नमेंट आएंगे। ये MODI हटाओ एक पोस्टर डालने की वजह से यहाँ दिल्ली में पोस्टर, MODI हटाने का पोस्टर डालने से भी इतना सारा एफ I R यहाँ हो गया, तो ये एक डेमोक्रेसी किधर है? यहाँ डेमोक्रेसी ही नहीं है, एक पोस्टर भी नहीं छपा सकते हम।
लेकिन जनता कहती है कि MODI सरकार में हमें बाथरूम बनाने के लिए बारह हजार रुपये दिया, बाथरूम पहले नहीं था, CONGRESS की सरकार में सब लोग रोड पे ऐसे जाते थे, लेकिन MODI सरकार आई है तो ये सारी चीज़ें। और सबसे बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कहती है बीजेपी की सरकार कि हम जो है अल्पसंख्यक जो लोग हैं मुस्लिम से हमें खतरा है और हम इसको हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, इस पर क्या कहेंगे आप?
पंडित जवाहरलाल नेहरू हो, महात्मा गांधी हो, मौलाना आजाद हो, जो भी हो, हमारा पूरा नेता एक सपना देखा था, एक सपना देखा था, वो है एक एक India where everybody is united.
लेकिन जनता तो
But when B J P wants to destroy the secular fabric of this country, we will fight, we will fight. Rahul Gandhi ji will fight, Congress party will fight, opposition will fight.
लेकिन जनता तो मैम, एक आखिरी सवाल, जनता तो सपोर्ट कर रही है हिंदू राष्ट्र को कि हाँ हमें ये है, धर्म है, धर्म है तो सब है, धर्म को सपोर्ट कर रही है, हिंदू राष्ट्र को सपोर्ट कर रही है जनता।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ये सब एक प्रोपगेशन हो रहे हैं, बट कुछ भी नहीं। लोग ये चाहते हैं कि हमारा देश एक यूनाइटेड, सब लोगों का सेक्युलर देश रहे। Thank you.
तो आपने सुना ये मेंबर ऑफ PARLIAMENT थी, यहाँ पे कुछ और भी महिलाएं हैं। मैम आ,
अपनी जो भावना है वो इस पे एक संदेश लिखा जा रहा है।
ये बहुत अलग तरीके का है, पहली बार ऐसा हो रहा है,
ये ये संदेश।
पहली बार आप लोग ऐसा कर रही हैं। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये पोस्टर, यहाँ पे जितनी भी महिलाएं हैं सिग्नेचर कर रही हैं अपनी अपनी जो है अपनी अपनी सोच लिख रही हैं कि क्या चाहिए इन लोगों को, जस्टिस चाहिए। यहाँ पे आप लगातार देख सकते हैं RAHUL GANDHI आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं, साथ में वो ये इस तरीके की बातें लिख रही हैं और नीचे में सिग्नेचर कर रही हैं। तो आप लोग ये अनोखे तरीके का जो प्रदर्शन है, ये इसकी क्या वजह है, इससे क्या होगा?
देखिए, आज हम कह रहे हैं कि लोकतंत्र बचाओ, जनतंत्र बचाओ। समझने वाली बात है कि इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी। आपने पिछले आठ नौ सालों में देखा कि जनता के के द्वारा चुनी हुई सरकारों को गिराने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। मध्य प्रदेश ले ले, कर्नाटक ले ले, गोवा ले ले, मणिपुर ले ले, बहुत सी जगह, बहुत से राज्यों में चुनी हुई सरकारों को गिराने का काम किया। यानी कि जनता जनार्दन का अपमान आप करते हो तो जनतंत्र जनतंत्र की हत्या करने का आप काम करते हो। एक चुने हुए सांसद को
नहीं, सरकार तो आती जाती रहती है, लेकिन इससे आप ये कैसे कहते हैं जनतंत्र की हत्या है?
देखिए, आपको पता है भारतीय लोकतंत्र को कहा जाता है कि बहुत ही खूबसूरत लोकतंत्र है। विदेशों में कहा जाता है भारतीय लोकतंत्र, डेमोक्रेसी बहुत खूबसूरत मानी जाती है, ब्यूटीफुल मानी जाती है। लेकिन उस डेमोक्रेसी को, उस लोकतंत्र को ख़त्म करने का काम, उसकी छवि को धूमिल करने का प्रयास भारतीय जनता पार्टी द्वारा किया जाता रहा है। और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से किस किस तरीके से कि, कि किस तरीके से एक सांसद की आवाज़ को माइक बंद करके दबाने का प्रयास किया जाता है।
एक सेकंड, एक मिनट बोलने तो दीजिए। तो क्या
क्यों नहीं सच बोलने दिया जाता? आप जनता की आवाज़ को कब तक दबाएंगे? आप सच को कब तक दबाएंगे? आप क्यों नहीं
तो RAHUL GANDHI चोर कहते हैं प्रधानमंत्री को, विदेश में जाके भारत का नाम बदनाम करते हैं, तो कैसे?
क्यों उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं भारत में पैदा हुआ, मैं अभागा हूँ या मेरा अभाग्य है कि मैं भारत में पैदा हुआ? आपने आप आपके ऊपर केस दर्ज नहीं होता।
लेकिन जनता तो आप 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 अब आप ये बताइए कि दो हज़ार चौबीस में क्या होगा? संसद तो चली गई है।
देखिए, संसद ही चली जाए, मकान ले लो, लेकिन सच बोलने से ना तो CONGRESS का कार्यकर्ता और ना RAHUL GANDHI जी डरे हैं, ना डरेंगे। और हम सच बोलते रहेंगे। आप कुछ भी कर लें, आप कितनी भी आवाज दबाने का प्रयास करें, हम सच की मांग करते रहेंगे। हम कहेंगे कि दीजिए जवाब कि ADANI और आपके संबंध क्या हैं।
हाँ हाँ जी जी। तो लगातार ये महिलाएं जो हैं आंदोलन कर रही हैं। हम लोग यहाँ पे और भी कुछ महिलाएं जो पोस्टर लेके खड़ी हैं, हम उनसे भी बात करेंगे।
तुम संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। राहुल जी संघर्ष करो, हम तुम्हारे साथ हैं। राहुल जी संघर्ष करो, हम राहुल गांधी।
मैम क्या लग रहा है आप लोग एक सेकेंड मैम, बार बार आप लोग इस तरीके से आंदोलन कर रही हैं और डिटेन होती जा रही है, क्या लग रहा है कुछ निकलेगा इसका निष्कर्ष? आप लोग लगातार
ये ये हम लोग बार बार लोगों को लोकतंत्र का जो लोकतंत्र की जो हत्या सरकार कर रही है उसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। हम अपना फर्ज, जो विपक्ष का फर्ज होता है इस देश का, इस देश के जो अहित में काम हो रहा है उसकी आवाज उठा रहे हैं, वो हम लोग कर रहे हैं।
कैसे आप कह सकती हैं हित में काम हो रहा है? सब कुछ तो चंगा है, अस्सी करोड़ लोगों को जनता मतलब जनता खुश है, अस्सी करोड़ लोगों को लोगों को अनाज मिल रहा है, राम राज आ गया है।
कैसा
आप कैसे ये सारे लांछन लगा सकती हैं बीजेपी पे?
कैसा है रामराज? मेरा क्वेश्चन पहले आपसे है कि कौन से अस्सी करोड़ जनता जिसको दे रही है?
बेटियां सुरक्षित है,
कहाँ है बेटियां सुरक्षित? कौन सी बेटी सुरक्षित है?
महिलाओं को सम्मान मिल रहा है।
इनके इनके एम एल इनके इनके एम एल एज, इनके एम पीज, इनके एम एल एज, इनके एम पीज रेप केसेस में फंसते हैं और रामराज आ गया, अब बेटियां सुरक्षित हो गई। आज जो हो रहा है इस देश में, महंगाई की कोई बात कर रहा है, बेरोजगारी की कोई बात कर रहा है, कोई मुद्दा ऐसा है जिसमें सरकार बात कर रही है? नहीं, केवल उनका एक टारगेट है RAHUL GANDHI, उसके अलावा इस किसी बात पे बात नहीं करना चाहते हैं।
तो आप आखिरी सवाल है, दो हज़ार चौबीस में क्या लगता है, संसद ही तो चली गई, अब तो विपक्ष है ही नहीं, तो उनको कोई नहीं हरा।
दो हज़ार चौबीस में हम दुगने जोश से, दुगने दमखम से वापस आएंगे। इस, ये सरकार यहीं देखती रहेगी।
लेकिन ADANI को आप चोर कह रही है, MODI को चोर,
ADANI चोर है, MODI भी चोर है, हम बोल रहे हैं, खुला बोल रहे हैं, हमारा जो लीडर बोल रहा है वो हम लोग बोल रहे हैं, कायर है इस देश का प्रधानमंत्री जो हमारे लीडर ने बोला था।
तब तक इसी तरीके से आंदोलन करती रही है। जनता कह रही है महिलाओं के पीछे RAHUL GANDHI छुप रहे हैं, जनता कह रही है, बीजेपी कह रही है महिलाओं के पीछे RAHUL GANDHI छुप रहे हैं।
हम हम जब तक जिंदा हैं, जब तक हमारी जान में जान है। कौन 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 बोल रहा है बीजेपी में? कहाँ कहाँ है RAHUL GANDHI?
बहुत लोग कह रहे
कहाँ है RAHUL GANDHI? कहाँ है RAHUL GANDHI? ये गोदी मीडिया बोल रहे है, RAHUL GANDHI कहाँ छुप रहे हुए दिखाई दे रहे हैं?
ईरानी के MODI
RAHUL GANDHI.
MODI जी स्मृति ईरानी के पीछे छुप रहे हैं।
जब तक।